विशेष प्रकाश ग्रंथ जो है, ये प्रकाश, प्रकाश ही क्या है? प्रकाश उजाला। किस चीज का प्रकाश? तारतम का प्रकाश। प्रकाश उजाला देता है, क्योंकि तारतम जो है ये एक सूर्य है। तारतम रूपी सूर्य जब उदय होता है तो मोह अज्ञान रूपी जो निशा है ये नष्ट हो जाता है, नष्ट हो जाता है, भाग जाता है ये अज्ञान। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, मोह निशा सब सोव निहारा। सब संसार में मोह के रात्रि में सोए हुए हैं। इस मोह के रात्रि से जगने के लिए तारतम का उजाला चाहिए, तारतम का प्रकाश चाहिए। तारतम का जो प्रकाश है ये सूर्य है। जैसे संसार में देखें बहुत सारे ग्रह माला है इस भूमंडल में, इस संसार में ये सारे जितने भी ग्रह हैं, ये ग्रहों का जो माला है ये किन से प्रकाशित होते हैं? सूर्य के प्रकाश से सारे ग्रह माले प्रकाशित हो जाते हैं। इसी तरह से संसार में जितना भी शास्त्र का शास्त्र रूपी जो माला है, शास्त्र की जो माले हैं, ये सारे शास्त्र माले तारतम के प्रकाश से प्रकाशित हो जाते हैं। तो प्यारे सुंदर साथ जी भक्तवृंद, महामती स्वामी श्री प्राणनाथ जी ने अपने इस प्रकाश ग्रंथ में प्रकाश भी किया है और उस प्रकाश, उस उजाले तक पहुंचने के लिए अथवा जो ब्रह्म का प्रकाश है, वो ब्रह्म का जो पुंज है, वहां तक पहुंचने के लिए एक साधना बताया है। तो साधना के लिए साधन क्या लिया प्राणनाथ जी महाप्रभु ने? दुनिया में इसी साधन को लोगों ने अपना साधना भी बनाया है। तो प्राणनाथ जी महाप्रभु ने दुनिया के साधना को साधन के दर्जा में लिया है, साधन का दर्जा दिया है। तो साधन सिंपल है, हर सुंदर साध को लगता है, हर साधक को लगता है कि हम साधना कैसे करें, क्योंकि हमारे पास जो साधन है ये शरीर है। तो ये शरीर तो बड़ा ही खराब है। शरीर का हर एक जो इंस्ट्रूमेंट्स हमारे पास है ये तो सब मोह जनित है, मोह से उत्पत्ति हुए हैं और सब अज्ञान के वशीभूत है, तो इनके जरिया हम कैसे ज्ञान यानी कि प्रकाश तत्व को प्राप्त करें, पूर्णता को प्राप्त करें, हमारे से तो होता ही नहीं। सब सुंदर साथ बोलते हैं, हर साधक बोलते हैं कि कैसे होता है ये शरीर तो ऐसा है। महामती स्वामी श्री प्राणनाथ जी ने सरल उपाय बता दिया, कोई उतनी बड़ी बात नहीं है कि शरीर के अंदर जो भी इक्विपमेंट है, जो भी साधन है, जो भी तत्व, जो भी पदार्थ है, जो भी इंस्ट्रूमेंट्स है, इनके जरिए ही हम सरल तरीके से साधन कर सकते हैं, साधन बना करके साधना कर सकते हैं। तो उसके लिए प्राणनाथ जी महाप्रभु ने हमारे अंदर जो भी ज्ञान इंद्रिय है, जो भी कर्म इंद्रिय है, जो अंतःकरण है, और ज्ञान इंद्रिय, कर्म इंद्रिय, अंतःकरण के माध्यम से एक शरीर जो खड़ा होता है, इस शरीर के अंदर बहुत सारे गुण आते हैं। तो उन गुणों के माध्यम से हम लोग झिझकते हैं और बहुत लोगों ने, बहुत शास्त्रों में, बहुत संतों ने, बहुत महंतों ने इन चीज़ों को, इन गुणों को बहुत धिक्कारा भी है, नकारा भी है, इनको धुतकारा है, त्यागने की बात की है, इनको फेंकने की बात की है। लेकिन प्राणनाथ जी महाप्रभु कहते हैं ये शरीर के अंदर जो भी है ये कोई त्याज्य चीज़ नहीं है, फेंकने का चीज़ नहीं है। जो भी बना है संसार में, जो भी गुण है, ये सारे गुण तो साधन है, इनके माध्यम से ही हम परमात्मा को प्राप्त कर सकते हैं। अपने जीवन को साधना, साधन बना करके जीवन को साधनामय बना सकते हैं और उसी साधनामय जीवन के जरिए परमात्मा तक पहुंच सकते हैं। तो प्राणनाथ जी महाप्रभु ने बहुत सारे गुणों को लेकर के अपने जीवन में एक सरल साधना का प्रोसेस बता दिया है प्यारे भक्तवृंद सुंदर साथ जी। तो आइए उनमें से प्राणनाथ जी ने ही नहीं, बहुत सारे धर्म ग्रंथों ने, बहुत साधकों ने, बहुत शास्त्रों ने किए। भगवान शंकराचार्य जी ने भी साधना चतुष्टय की बात की है। एक जो साधक है, एक अधिकारी है, वेदांत का जो अधिकारी है, उसके अंदर साधना चतुष्टय होना निहित है, अनिवार्य है, जरूरी है। बिना साधना चतुष्टय संपन्न व्यक्ति वेदांत का अधिकारी नहीं बन सकता है, ब्रह्म का अधिकारी नहीं बन सकता है। तो उसमें प्राणनाथ जी महाप्रभु ने केवल साधना चतुष्टय को के माध्यम ही नहीं, और शरीर के अंदर जो साधन है, जो गुण है, उनको भी प्लस कर दिया है प्यारे भक्तवृंद। तो आइए साधना चतुष्टय के अंदर जो षट समाधि षट संपत्ति लिया, समाधि षट संपत्ति के अंदर शम दम की बात आती है। तो प्राणनाथ जी महाप्रभु ने यहाँ पर बुद्धि को लिया है, और उसके बाद श्रवण को लिया है। सबसे पहले हम श्रवण को देखें। श्रवण जो तत्व है अथवा श्रवण जो करण है, श्रवण जो साधन है, वो है, हम उसको कान बोलते हैं। श्रवण तो हर एक साधना के पक्ष में सबसे पहला ये श्रवण आता है। श्रवण, मनन, निधिध्यासन, भागवत में भी इस बात को सबसे पहले जिक्र कर दिया है। परीक्षित सबसे पहला पूछ-, पहले पूछते हैं कि अब हमारे पास केवल 7 दिन टाइम है, तो हम क्या कर सकते हैं? सुख-, सुखदेव जी महाराज को पूछते हैं। तो सुखदेव जी महाराज ने सबसे पहले श्रवण की बात की है कि सबसे पहले तुम श्रवण करो, बिना श्रवण कुछ होगा नहीं। श्रवण करो, श्रवण के बाद मनन करो, मनन के बाद निधिध्यासन करो। भगवान राम शबरी को बताते हैं कि जो श्रवण भक्ति है, ये श्रवण भक्ति ही क्या है, पहला भक्ति है। नवधा भक्ति में श्रवण भक्ति को पहला लिया है। श्रवण जो भक्ति है, श्रवण करने के बाद फिर क्या होता है, स्वयं परमात्मा श्रवण के जरिए से, कान रूपी रंध्र के जरिए से, शब्द के माध्यम से वो स्वरूप ब्रह्म हृदय में आकर के विराजमान होते हैं, हृदय में खड़े हो जाते हैं। प्यारे भक्तवृंद, कि गोस्वामी जी भी कहते हैं, जिन हरि कथा सुन नहीं, सुना नहीं काना, श्रवण भवन अहि रंध्र समाना। जिसने अपने कान से परमात्मा की कथा न सुनी हो, परमात्मा के विषय में चर्चा न सुनी हो, परमात्मा का स्वरूप का चर्चा न सुना हो, तो उसका जो कान है कैसा है, उसके कान तो अही के भवन समान है, यानी कि सांप के विल के समान है, उनका कोई अर्थ नहीं है। यहाँ श्रवण एक शब्द को लेकर के प्राणनाथ जी ने सारे कर्म इंद्रिय और ज्ञानेंद्रिय को लक्ष्य किया है। इसी श्रवण के अंदर सबको हमें देखना चाहिए। भद्रम कर्णे भी शृणुयाम देव भद्रम पश्येम अक्षभिर्यजत्राः। वेद भी कहता है क्या करना चाहिए, हमेशा भद्रम सुनना चाहिए, कल्याणकारी चीजों को, शब्दों को सुनना चाहिए। भद्रम पश्येम अक्षभिर्यजत्रा, अपने आँखों से हमेशा कल्याणकारी वस्तु को देखना चाहिए, कल्याणकारी स्वरूप को देखना चाहिए। यानी कि हमारे ज्ञानेंद्रिय से जो भी आहरण होता है, जो भी ग्रहण करते हैं, जो भी आहार करते हैं हम, सब के सब भद्र हो जाए, कल्याणकारी हो जाए। यानी कि प्यारे भक्तवृंद, संत महात्मा लोग कहते हैं हमारे जीवन में जो भी हम सुनते हैं कान के जरिए, जो भी आहरण करते हैं, वो सुने हुए जो शब्द है वो श्रवण हो जाए। यानी कि फालतू की बात, शरीर, संसार, व्यवहार की बात को छोड़ दे, परमात्मा के बात को हम सुने, परमधाम की बात को सुने, उनकी लीला को सुने, तो जीवन हमारा श्रवणमय हो जाएगा।
और हमारे प्रत्येक आंख के पलक खोल के जो हम संसार में देखते हैं, महापुरुष कहते हैं हमारा देखने का जो जब, जब भी जो भी दृश्य हम देखते हैं, हमारा दृश्य क्या हो जाए, दर्शन बन जाए। हर एक दृश्य हमारा दर्शन बन जाए। कैसे बनेगा दर्शन? हर एक दृश्य कि दृश्य में तो कुछ भी आता है, जो कुछ भी हम देखते हैं, कई बुरे चीज़ भी देखते हैं, कई भले चीज़ भी देखते हैं, लेकिन प्यारे भक्तवृंद इसको कैसे दर्शन बनाएं? एक ही माध्यम है। एक तो हम कभी भी अपने अंदर से ये भद्र ही देखने की इच्छा करें, कभी भी अभद्र देखने की इच्छा ना करें। और दूसरा क्या है, हर एक चीज को भद्र कैसे बनाए, कल्याणकारी कैसे बनाए, उसका एक ही उपाय है, ईशावास्यमिदं जगत यत्किंचा जगताम जगत तेन त्यक्तेन भुंजीथ मा गृद्ध कस्य स्वेदनम। पूरे जगत को ईशामय देखे। तुलसीदास जी कहते हैं पूरे जगत को मैं कैसे देखता हूँ, सिया राम मैं सब जग जानी, करूँ प्रणाम जोर जुग पानी। पूरे जगत को सिया राम मैं देखते हैं। हम स्वयं श्याम-, सेवा पूजा में सुबह गाते हैं, श्यामा जी ने अंग हो सुंदर साथ। अगर ये भाव रख करके हम अगर अपने आंखें को खोलते हैं तो हमारा प्रत्येक देखना क्या हो जाता है, दर्शन हो जाता है। और प्यारे सुंदर साथ जी, जो भी हम ग्रहण करते हैं, जो भी भोजन करते हैं, प्रत्येक हमारा जो ग्रास है वो प्रसाद बने। कैसे बने? वो भी वैसे ही, जो भी हम लेते हैं पहले परमात्मा को अर्पण करें, फिर हम खुद ले लें तो प्रसाद हो जाएगा। हर एक कर्म हमारा जो है वो सेवा बन जाए। हर एक कर्म जो भी हम करते हैं, दिल में हम ये भाव रखें कि कर्म फल की अपेक्षा न रखें और परमात्मा में अर्पित करके हम कर्म करें तो हर एक कर्म हमारे जो है वो सेवा बन जाएंगे। और हमारा हर एक पाँव का चलना जो होता है और हमारा हर एक चलन जो है वो परिक्रमा बन जाए, क्योंकि हम चलता फिरता ध्यानी बने। हर पल हर वक्त हमारा जो भी एक कदम भी बढ़ाना है परमात्मा के लिए बढ़ाएं, सुंदर साथ के सेवा के लिए बढ़ाएं, परमात्मा के दर्शन के लिए बढ़ाएं, तो हमारा प्रत्येक पग जो है, प्रत्येक स्टेप जो है वो परिक्रमा बन जाते हैं। और प्यारे भक्तवृंद, बोलना सबसे ज़्यादा तो ये है, सबसे कठोर अंग भी यही है। जब किसी ने अगर मुंह को, वाक को बस में कर लिया तो सारा जगत बस में कर लिया। तुलसीदास जी भी वशीकरण मंत्र कहते हैं अगर किसी ने जुबान में लगाम लगा दिया तो उसने वशीकरण मंत्र प्राप्त किया हो, क्योंकि बोली ऐसी चीज है। काग कोयल बैठे, काग कोयल एक वर्ण है, बैठे ही एक डाल, बोली से पहचानिए या कोयल या काग। कौन कोयल है कौन काग है, सेम है वर्ण में, वैसा ही स्वरूप है, काला काला ही है दोनों। कैसे पहचानते हैं उनको? बोली से पहचानते। एक का का करके एकदम करारा बोलता है, एक कुहू कुहू करके मीठी बोलती है कोयल। प्यारे भक्तवृंद, तो प्राणनाथ जी महाप्रभु तो स्वयं कहते हैं, मेरे मीठे बोले साथ जी हुआ तुम्हारा काम, प्रेम ही में मगन होइयो खुलिया दरवाजा धाम। दरवाजा धाम, दरवाजा खोलने का सरल उपाय है कि मीठे बोली बोलो, मीठा शब्द बोलो। अब मीठा भी कैसा मीठा कि तेल डाला हुआ मीठा नहीं प्यारे भक्तवृंद, वो मीठा ऐसा हो सामने वाला जो भी है अपने जिसके साथ बात कर रहे हैं उसका जीवन में हमारे शब्द जो है वो हित कर जाए, उसके जीवन को सुधार दे, या कोई भी एक स्टेप परमार्थ के तरफ वो अग्रसर हो जाए, ऐसा बोली हम बोलने लगे तो हमारे सारे गुणांग इंद्रिय जो है ये सफल हो जाएंगे। प्यारे सुंदर साथ जी, दूसरे गुण को प्राणनाथ जी ने लिया नींद। अब ये गुणांग इंद्रिय छोड़ दिया, अब नींद को लिया। ये नींद गुण है, सबके अंदर आती है ये नींद। नींद तो हम साधक को तो और ज़्यादा परेशान करती है, और श्रोता को भी, जो कथा श्रवण करने बैठते हैं तो सबसे पहले आती है और गर्दन में बैठ जाती है और पीछे से बार बार धक्का देती रहती है। ये सारा सबको परेशान करती है। तो प्राणनाथ जी महाप्रभु ने इसको क्या किया, इसको प्राणनाथ जी ने भगा दिया। बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की। ये देखिए, ये माया में भी काम नहीं आती है ये नींद। अध्यात्म में तो छोड़ दीजिए, संसार में भी कुछ प्राप्त करना हो, कुछ हासिल करना हो तो ये बाधक बन जाती है, और अध्यात्म में परमात्मा प्राप्ति में भी ये काम नहीं आती है। प्राणनाथ जी ने इसको जगा करके भगा दिया, रखा नहीं प्यारे सुंदर शाह जी। उसके बाद प्राणनाथ जी ने लिया और एक गुण, अरुचि। अरुचि जो है, ये अरुचि बहुत जबरदस्त है। ये अरुचि कहती है कि मैं एक बार जहाँ जा कर के बैठ जाती हूँ ना, कोई मुझे हटा नहीं पाता है, मैं इतनी जबरदस्त हूँ। प्राणनाथ जी ने विचार किया, अरे तेरे पास इतना ताकत है, तू इतनी जबरदस्त है, तो तू मेरे काम आ जाएगी। प्राणनाथ जी ने कहा तो उसको कि अरे अरुचि देख, तू अभी तक कहाँ है, परमात्मा में बैठी है, परम धाम में बैठी है, सदगुरु के ज्ञान में बैठी है, भजन में बैठी है, भक्ति में बैठी है, ये तेरा स्थान नहीं है बेटा, यहाँ से उठ जा तू। उठ करके प्राणनाथ जी ने उसको कहाँ रख दिया? संसार में रख दिया। जब अरुचि आकर के संसार में बैठ गई तो परमात्मा परम धाम भजन भक्ति में क्या हुआ? रुचि बढ़ गई। बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की। हमें भी तो यही है ना, क्या करें, हम तो कई दिन से सोच रहे थे चर्चा में जाएं, वाणी सुने, कथा सुने, भजन करे, भक्ति करे, लेकिन रुचि होती ही नहीं, मन लगता ही नहीं। हमें भी तो यही प्रॉब्लम है प्यारे सुंदर शाह जी। इसको क्या करना है? अरे रुचि इसको उठा करके संसार में रख दे अगर हम, तो फिर इधर के तरफ परमात्मा के तरफ रुचि बढ़ जाती है। बहुत सरल तरीका, बहुत सरल उपाय बताए प्राणनाथ जी ने परमात्मा को प्राप्त करने के लिए प्यारे सुंदर शाह जी। और एक गुण प्राणनाथ जी ने लिया, स्वांत। स्वांत आराम से होता जाएगा, हो जाएगा। प्राणनाथ जी ने देखा ये स्वांत को, अरे ये स्वांत कैसी है? ये स्वांत तो क्या कहता है, धनी मिले स्वांत न कीजिए। प्राणनाथ जी कहते जब धनी मिले तो स्वांत नहीं करना। स्वांत होना था किधर? देखा प्राणनाथ जी ने स्वांत तो संसार में होना था, प्राणनाथ जी ने स्वांत को भी लगा दिया संसार में, लेकिन क्या हुआ? ये हमें भी होता है। क्या स्वांत माने हो जाएगा, करते रहेंगे। क्या भजन भक्ति। अरे कोई बोले चलो भजन करने, भक्ति करने, सत्संग करने, मंदिर चलो, तीर्थ चलो, कोई बोले तो हम कहते तीर्थ भजन भक्ति इस उम्र में अभी क्या बीता है, अभी तो बस हम तीस चालीस पैंतीस के ही हो गए, अभी भजन करेंगे, अभी भक्ति करेंगे, अरे वो तो साठ साल के बाद हो जाए।
नाथ चतुर्थ शताब्दी पर्व के अवसर पर श्रवण कीजिए ब्रजरास, जागनी और परम धाम की श्री तारतम वाणी कथा चर्चा से प्रतिदिन।